Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Class 12 English Vistas book का चैप्टर The enemy. गाइस ये चैप्टर I know बहुत ज़्यादा लेंदी लगता है जब हम एनसीईआरटी बुक में देखते हैं, बट आपको बता रही हूँ बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग है। एक मिनट भी अगर आप इसकी स्टोरी ध्यान से सुनोगे ना, आप बोर नहीं होने वाले हो। और जो है स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को बिना कोई टाइम वेस्ट करे। देखो इस चैप्टर में क्या होता है, एक जापानीज डॉक्टर है, उनका नाम है डॉक्टर सदाओ, उनकी वाइफ है हैना, ठीक है। उनका घर कहाँ है? उनका घर ना बीच पे है, जापानीज कोस्ट पे उनका घर है। और वो काफ़ी अच्छे ट्रेन डॉक्टर हैं, अमेरिका से वो अपनी पढ़ाई करके आए हुए हैं डॉक्टर सदाओ जी। एक दिन क्या होता है, उनके घर के बाहर जो है एक आदमी आ जाता है, वो समुद्र होता है ना, समुद्र से बह के एक आदमी आ जाता है। ये किस ज़माने की बात है, इस चैप्टर में उस ज़माने की बात हो रही है जब अमेरिका का और जापान का वॉर चल रहा था। अमेरिका और जापान ना दुश्मन थे एक दूसरे के। तो हमारे डॉक्टर सदाओ अपने जापानीज घर में जापान में बैठे हुए थे, पढ़ के आ चुके थे अमेरिका से। एक दिन ऐसे ही अपने घर के बाहर खड़े होते तो इनके घर के बाहर कोई बह के आ जाता है पानी में से। तो ये जाके देखते हैं, वो बहुत ही बेहोशी की हालत में होता है, बहुत ही घायल होता है वो इंसान। और देखते हैं जब ये उसको, तो वो कौन होता है, वो एक अमेरिकन होता है, वो एक प्रिजनर ऑफ वॉर होता है। प्रिजनर ऑफ वॉर मतलब कि वॉर के टाइम में जब एक कंट्री दूसरे कंट्री के जो है, अ, सोल्जर्स को या किसी ऑफिशियल को अगर पकड़ लेती है तो वो प्रिजनर ऑफ वॉर बन जाता है और वो कहीं से भाग के आया था। तो अब उसको उस घायल हालत में देखकर डॉक्टर सदाओ बहुत कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि वो डॉक्टर है तो उनका पहला एक सबसे बड़ी ड्यूटी क्या है कि वो किसी भी घायल इंसान को देख रहे हैं अपने सामने मरते हुए तो कि उसे ट्रीट करे, पहला उनका ड्यूटी ये है। बट दूसरी ड्यूटी उनकी क्या थी कि वो एक जापानीज सिटीजन है और उस समय पे जापान को और अमेरिका का वॉर चल रहा था, तो यानी कि वो आदमी उनके लिए दुश्मन है। तो वो काफ़ी कंफ्यूजन में आ जाते हैं, अब मैं करूँ क्या, इसे मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए, अब मैं इसे ऑपरेट करूँ फिर दोबारा इसे पुलिस के पास दे दूँ, वो भी इनको मार देगी। काफ़ी कंफ्यूजन में डॉक्टर सदाओ रहते हैं कि मैं इंसानियत का साथ दूँ या फिर ये सोचूं कि मेरी कंट्री से इससे वॉर चल रहा है और इसे मरने दूँ मैं। ये कंफ्यूजन में वो क्या करते हैं डॉक्टर सदाओ, वो इंसानियत का साथ देते हैं और सिर्फ और सिर्फ वॉर के बारे में सोचते हैं। ये आप जानोगे इस चैप्टर में। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, चलो शुरू करते हैं। तो दो मेन कैरेक्टर मैंने आपको बता दिए, पहला हुआ डॉक्टर सदाओ, फिर उनकी वाइफ हैना, दो बच्चे भी हैं इनके, एक तो बहुत छोटा सा है तीन महीने का, ठीक है। फिर डॉक्टर सदाओ के फादर के बारे में भी कुछ बातें हमें इस चैप्टर में बताई गई हैं। फिर इनके घर के बहुत सारे सर्वेंट्स हैं, जैसे कि एक इनके जो बच्चों की नैनी होती है ना, यूमी है, साथ ही के साथ में इनका गार्डनर है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, और एक जनरल है, जापान का जो जनरल है वो भी एक करेक्टर है। और मेन एक और करेक्टर कौन है जो प्रिजनर ऑफ वॉर, जो बह के आया था पानी से, उसका नाम है टॉम। तो बहुत सारे करेक्टर्स हैं और हर करेक्टर की अपनी अहमियत है। मज़ेदार चैप्टर है, चलो शुरू करते हैं। तो सबसे शुरू में हमें पहले ये बता रखा है कि डॉक्टर सदाओ जब छोटे हुआ करते थे, वो छोटे थे तो वो अपने पापा के साथ ना जापान के कोस्ट पे, तुमने देखा है जापान के वो डोरेमोन कार्टून हम देखते हैं, वो काफ़ी बार बीच वाला सीन दिखाते हैं ना। हाँ, तो जापान के कोस्ट पे जो है छोटे होते हुए डॉक्टर सदाओ घूमने जाया करते थे अपने फादर के साथ। वहाँ पे काफ़ी सारे पाइन्स है, बीच पे बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं उस जगह पे और पाइन ट्रीज लगे हुए हैं। तो अपने पापा के साथ वहाँ टाइम स्पेंड करने जाते थे। वो पाइन के पेड़ जो होते हैं उन पर चढ़ भी जाते थे। उन्होंने वो सीखा था कहीं पर, जैसे लोग कोकोनट ट्री पे सीख चढ़ते हैं ना, वो एक बार साउथ आइलैंड्स गए थे, वहाँ से उन्होंने देखा था लोगों को कोकोनट ट्री पे चढ़ते हुए। तो जब भी वो फ्री टाइम में अपने पापा के साथ उस बीच पे जाते थे तो वो पाइन ट्रीज के ऊपर चढ़ा करते थे। तो ऐसा उनका बचपन बीता था, वो उस जगह पे बहुत बार जाते थे। अब जब वो बड़े हो चुके थे तो आज उनका घर उसी जगह पे था जहाँ पे वो अपने पापा के साथ बचपन में जाया करते थे। कहाँ पे था उनका घर? उसी वाली बीच पे। एक स्क्वायर स्टोन का उनका घर बना हुआ था। भाई अमीर होंगे, काफ़ी अच्छा खासा इनका घर था। एक स्क्वायर स्टोन का इनका घर था गाइस, और सामने इनके घर के बिल्कुल क्या था, बीच व्यू वाला घर था हमारे डॉक्टर सदाओ का। जब वो छोटे थे इसी जगह पे अपने पापा के साथ खेलने आते थे। और इनके पापा ना, जैसे बीच है तो बीच पे आइलैंड होते हैं ना आगे समुद्र में, इनके पापा इन्हें हमेशा बोलते थे कि सामने वो जो दो आइलैंड्स तुम्हें दिख रहे हैं जापान के, ये वो दो आइलैंड्स हैं जो कल को जापान को तरक्कियों पे लेके जाएंगे। ऐसे उनके फादर की सोच थी। एक बहुत प्योर जापानीज थे वो, बहुत अपने कल्चर से जुड़े हुए थे जो डॉक्टर सदाओ हैं उनके फादर। अब जब डॉक्टर सदाओ छोटे हुआ करते थे तो उनके फादर से वो काफ़ी अटैच थे, पर ऐसा नहीं था कि उनके फादर उनको जो है काफ़ी मजाक करते थे या उनसे काफ़ी सीरियस टाइप के मैन थे डॉक्टर सदाओ के फादर। और डॉक्टर सदाओ के फादर चाहते थे कि उनका बेटा अच्छा खासा पढ़ाई लिखाई कर ले। तो जब डॉक्टर सदाओ बाईस साल के होते हैं ना, तो वो अपने बेटे को अमेरिका भेज देते हैं पढ़ने के लिए, मेडिसिन डॉक्टरी करने के लिए। वो चले जाते हैं वहाँ डॉक्टरी करने के लिए बाईस साल में, और वहाँ सिर्फ डॉक्टर ही बन के नहीं लौटते हैं, साथ ही के साथ एक बहुत अमेजिंग साइंटिस्ट बन के भी लौटते हैं। तो बाईस साल की उम्र में डॉक्टर सदाओ पढ़ने जाते हैं अमेरिका, तीस साल की उम्र में आ जाते हैं डॉक्टर बन के, और डॉक्टर के साथ साथ साइंटिस्ट भी बन के आते हैं। तो इनके फादर को सोचो कितना प्राउड फील हुआ होगा कि मेरा बेटा जो है डॉक्टर भी बन गया और एक साइंट, उन्होंने अपनी आंखों के सामने जो है जो सपना था उनका सच होते हुए देख लिया था। अब वो साइंटिस्ट क्या बनते हैं डॉक्टर सदाओ? डॉक्टर सदाओ ने एक डिस्कवरी करी थी that how to render wounds entirely clean. जो घाव हो जाते हैं ना एक इंसान के, चोट लगी है कुछ भी हुआ तो वो जो घाव हो जाते हैं उस घाव को प्रॉपरली क्लीन करने से रिलेटेड इन्होंने कुछ डिस्कवरी करी थी, इसलिए ये एक साइंटिस्ट भी बन चुके थे और आगे इनका प्रोसेस इस पर चल रहा था। अब जैसे कि मैंने आपको बताया तीस साल के हो गए डॉक्टर सदाओ घर आ चुके हैं अपने। अब इस समय पे ना वॉर चल रहा था अमेरिका का और जापान का। यूजुअली बहुत सारे सोल्जर्स के साथ डॉक्टर्स को भेज दिया जाता था इधर उधर कंट्रीज़ में या फिर वॉर वाली जगह पे, बट डॉक्टर सदाओ को भेजा नहीं गया था बाहर सोल्जर्स के साथ, ट्रूप्स के साथ। क्यों नहीं भेजा गया था? क्योंकि डॉक्टर सदाओ को जो जापान का जनरल था ना, मतलब प्रेसिडेंट टाइप का, उसको जब जो है डॉक्टर सदाओ की ज़रूरत थी। वो इतना ज़्यादा सेल्फिश था जनरल, उसे लगा कि अगर मेरी तबीयत ख़राब होगी, उसको कुछ हार्ट वार्ट प्रॉब्लम थी, तो उसको लगता था अगर मेरी तबीयत ख़राब होगी तो मुझे सिर्फ डॉक्टर सदाओ पे भरोसा है। तो वो सोल्जर्स के साथ डॉक्टर सदाओ को नहीं जाने देते वॉर पे, वो अपने अपने इलाज के लिए डॉक्टर सदाओ को जापान में ही रुकाए रखते हैं। तो अब आप ये याद रखना, डॉक्टर सदाओ जापान इसलिए है सो दैट वो जनरल को ट्रीट करते रहे, वरना तो शायद वो वॉर के लिए वहाँ ट्रूप्स के साथ चले गए होते। तो यानी कि डॉक्टर सदाओ एक बहुत स्किल्ड डॉक्टर हैं, ऐसे वैसे डॉक्टर नहीं है, वो बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड हैं, अपने काम में बहुत ज़्यादा माहिर हैं। अब एक दिन की बात होती है, आपको इनका बचपन पता चल गया, ये जवान हुए, ये डॉक्टर बने, सब कुछ आप इनके बारे में जान चुके हो, ठीक है। अब एक दिन की बात होती है, जो डॉक्टर सदाओ है अपने घर के बाहर खड़े होते हैं, अंधेरा होने वाला होता है, फॉग आ रहा होता है समुद्र के बाहर, बिल्कुल जो है फॉग वॉग आने वाला होता है, वरांडा में अपने बालकनी में खड़े होते हैं, इतने में ही इनकी वाइफ आ जाती है, ठीक है। वाइफ कौन है? इनकी वाइफ का नाम हैना है। उसने किमोनो पहन रखा था और उसके ऊपर ब्लू कलर का कुछ कवर डाल रखा था। किमोनो हमने देखा हुआ है कई बार शिनचैन को भी पहने हुए, तो उन्होंने किमोनो पहना हुआ था उनकी वाइफ हैना ने। वो आके उनको अफेक्शनेटली हग कर लेते, इतना बढ़िया बीच व्यू है and they love each very much, तो वो उनको आके हग कर लेती है और दोनों सामने खड़े होके अपना नज़ारा देख रहे होते हैं। भाई इतना अच्छा घर है, नज़ारा देखेंगे, तो वो घर के बाहर का नज़ारा देख रहे होते हैं। अब जो है इतने में ही हमें जो है पूरी स्टोरी में बताया जाता है कि डॉक्टर सदाओ और हैना कैसे मिले थे। देखो हैना जो है उनकी वाइफ, वो उनको अमेरिका में ही मिली थी, अमेरिका में ही वो मिली थी उन्हें, और उनको देखते सार ना डॉक्टर सदाओ को पहला वाला प्यार हो गया था, वो पहली नज़र वाला प्यार होता है ना, फर्स्ट साइड वाला, उन्हें हैना को देखते ही पहली नज़र वाला प्यार हो गया था। बट फिर भी उन्होंने जाके उसे पहले प्रपोज नहीं करा। जब उनको लगा ना कि हाँ ये प्योर रेस की है, यानी कि ये जापानीज़ ही है, तब जाके उन्होंने उससे फ्रेंडशिप करी, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर उनके फादर को पता चलेगा कि वो कोई और है, जापानीज़ नहीं है, तो वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो वो दोस्ती भी देखो अपने फादर का इतना दिमाग में रखते थे कि हैना से उन्होंने दोस्ती भी तब करी जब उन्हें पता चला कि वो कौन है, एक जापानीज़ है, ठीक है। वो लोग कहाँ मिले थे? वो मिले थे एक प्रोफेसर के घर पे, जो एक अमेरिकन प्रोफेसर थे, उनके घर पे डॉक्टर सदाओ रहने गए थे, उनका नाम था हार्ली, डॉक्टर प्रोफेसर हार्ली। तो उनके घर पे वो मिले थे हैना से। वो प्रोफेसर, उसकी वाइफ काफ़ी अच्छे तरीके से उन बच्चों को ट्रीट करती थी। बट जो है उनका घर, देखो यहाँ पे बता रखा है कि डॉक्टर सदाओ जब वहाँ गए थे तो आसान नहीं था अमेरिका में उनके लिए रहना, बहुत छोटा सा कमरा था, वहाँ पे अच्छा खाना भी नहीं मिलता था, अच्छी कंडीशंस नहीं थी, बट तब भी डॉक्टर सदाओ का बिल्कुल मन नहीं था वहाँ रुकने का, बट वो रुक जाते हैं जब वो हैना को देखते हैं और वो मतलब कि एक हैना मिल गई ना उनको, वहाँ पे एक जापानीज़ मिल गई, तो वो एक तरीके से वहाँ पे रुक जाते हैं और वो वहाँ पे पढ़ाई करते हैं अपनी, ठीक है। तो हैना को वो अमेरिका में मिले थे, फिर वो लोग वहाँ पे साथ में रहते हैं, अमेरिका में पढ़ाई लिखाई अपनी करते हैं। बट देखो उन्होंने जल्दीबाजी नहीं करी, हैना ने और उनके जो है डॉक्टर सदाओ है उन्होंने कोई जल्दीबाजी नहीं करी। पहले उन्होंने अपना स्कूलिंग कंप्लीट करी, डॉक्टर वॉक्टर जब सब बन गए वो, तब वो वापस आते हैं जापान, और फिर अंकल की परमिशन से, किसकी, डॉक्टर सदाओ की परमिशन से उनकी शादी करा दी जाती है प्योर जापानीज स्टाइल में। तो सब पढ़ाई वढ़ाई लिखाई ख़त्म करने के बाद उन दोनों की शादी हो जाती है। अब उनका हैप्पीली मैरिड कपल है, वो दो बच्चे भी हैं, उनमें से तो एक सिर्फ तीन महीने का है। तो ये आपको उनकी लव स्टोरी भी पता चल गई। अच्छी लव स्टोरी है ना, बढ़िया है ना, ठीक है चलो। अब वो दोनों अपना बाहर खड़े होते हैं अपने वरांडे में, वरांडा मतलब मैं तो वेड़ा बोलती हूँ, हमारे यहाँ तो वेड़ा बोला जाता है पंजाबी में।
मतलब कि बैल्कनी टाइप में वो अपना खड़े हुए थे और बाहर वो बीच को देख रहे होते भाई इतना अच्छा व्यू है। सडनली उन्हें दिखता है कि भाई वो जो अंधेरा सा छा रहा था और साथ में कोहरा भी हो रहा था, फॉगी सा हो रहा था, सडनली उन्हें दिखता है कि कोई आ रहा है। उस मिस्ट, मिस्ट, मिस्ट मतलब होता है धुंधले, धुंध में से उन्हें कोई इंसान ना जो है समुद्र में से चलता हुआ ऐसे यूँ लड़खड़ाता हुआ चलता हुआ सा दिखाई देता है। वो एकदम से हैना ने हाथ पकड़ रखा था डॉक्टर सदाओ को, वो हाथ छोड़ देती है और एकदम से देखती है कौन है। दोनों रेलिंग के ऊपर झुक के देखते हैं कौन है। वो डर जाते हैं देख के, उन्हें लगता है कि शायद कोई फिशरमैन है और शायद वो घायल वायल हो गया होगा, गिर गया होगा बोट वोट में से, तो वो डूब के या तैर के इधर तक पहुँच चुका है। तो दोनों भागते हुए उस आदमी को चेक करने के लिए जाते हैं। काफ़ी अच्छे सिटीजन्स है देखो, अब ये नहीं आप पढ़ा है पढ़े रहने दो, कौन है छोड़ो, नहीं गए हैं देखने के लिए। है ना, वो अपने ड्रेस में भागती हुई जाती है, वो उसे ऐसे परी सी लग रही होती है जब वो भाग के जाती है। तो दोनों जाके उसे चेक करते हैं। डॉक्टर सदाओ देखते हैं वो आदमी ऐसे यूँ गिरा हुआ था और जो पूरे के पूरे पत्थर थे ना उस बीच पे, उससे उसको वो और ज़्यादा घायल हो चुका था, खून निकल रहा था उसमें से और उसको जो है बहुत ज़्यादा घायल हालत में था वो। तो वो क्या करते हैं डॉक्टर सदाओ उस आदमी को ना यूँ टर्न करते हैं। उनको लग रहा होता है कि कोई फिशरमैन है, पास ही के विलेज से आ गया होगा, गिर गया हो शायद और वो बह के यहाँ तक आ गया हो। उनको, उनके अकॉर्डिंग वो कोई फिशरमैन होने लग रहा था। बट जब वो उसको टर्न करके देखते हैं गाइस, तो हैना एकदम से चिल्लाती है। वो कौन था? वो एक वाइट मैन था। तुम्हें और हमें तो पता ही है ना, हमारे लिए कोई सस्पेंस नहीं है। वो एक वाइट मैन था, अमेरिकन था। हैना एकदम से डर के चिल्लाती है, ओ अ वाइट मैन। वो उसकी शक्ल देखते हैं, उसकी शक्ल पे से हैट हटाते हैं, एक उसके सर पे टोपी सी थी, वो बिल्कुल गीली हो रखी थी, तो उसको हटाते हैं तो उन्हें दिख जाता है वाइट मैन है वो। उसके येलो ब्लॉन्ड बाल होते हैं ना अंग्रेजों के, तो ब्लॉन्ड बाल थे उसके, और वो पहचान जाते हैं उसको कि ये एक वाइट मैन है। दोनों बहुत ज़्यादा डर जाते हैं उसको देखते ही, और डॉक्टर सदाओ देखते हैं उसको, वो चेक करते हैं, कहते हैं इसको तो गोली लगी पड़ी है। चेक करते हैं उसके पीठ पे पीछे ना गोली लगी हुई होती है, और उनको समझ में आ जाता है क्योंकि वो इतने ट्रेंड डॉक्टर हैं, उन्हें समझ में आ जाता है कि इसको कुछ दिन पहले गोली लगी थी और ये शायद इसको इलाज नहीं हुआ है, तो इसलिए जो है इसके घाव बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और अब जब ये ऐसे जो है पानी में गिर गया है ना, तो शायद रॉक वॉक जो होते हैं, जो पत्थर होते हैं बड़े बड़े पानी में, उसने इसके घाव को छिल दिया है और फिर से अब उसमें से ब्लीडिंग होनी शुरू हो चुकी है। तो वो बहुत, आप क्या सोच सकते हो कि वो बिल्कुल मरने वाली हालत में था, अनकॉन्शियस। उनके घर आके जो है वो जो हमारा प्रिजनर ऑफ वॉर है वो गिर जाता है, ठीक है। हैना चिल्लाती है, कहती है अरे इसको तो बहुत खून निकल रहा है, इसको तो बहुत खून निकल रहा है। अब सदाओ सोचता है भाई हम क्या करें इस आदमी का, क्योंकि अब उनका बहुत बड़ा डिलेमा, कन्फ्यूजन उनके माइंड में। डिलेमा मतलब भाई वो इतनी परेशानी में आ जाते हैं कि भाई इसे मारें या इसे छोड़ें, मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं कैसे किसी को अपने सामने मरता हुआ देख लूँ। वो बहुत कंफ्यूज, और इन्हें भी, भी पता होता है अगर घर लेके जाएंगे, सर्वेंट है इतनी घर में, क्या लोग सोचेंगे हमारे बारे में कि भैया हम तो अमेरिका पढ़ के आए हैं, हमें तो अमेरिकन से प्यार है। बहुत परेशान होते हैं वो दोनों। तो डॉक्टर सदाओ देखते हैं उसको, चेक करते हैं, कहते हैं इसकी तो गोली जो है पूरा वुंड खराब हो चुका है, बिल्कुल खून इतना निकल रहा है, और एक बहुत स्किल्ड डॉक्टर है वो। तो इतने में ही वो क्या करते हैं, सी मॉस जो समुद्र के पास में वो जो फंगस फंगस सी उगरी होती है उसको निकाल के उसका वुंड जो है उसको थोड़ा सा पैक कर देते हैं और फिर सोचते हैं भैया क्या किया जाए। वो आदमी अपने दर्द में चिल्ला रहा होता है, बड़ा सोचते हैं भाई क्या करें क्या करें। तो जो सदाओ कहते हैं, डॉक्टर सदाओ कहते हैं देखो हमारे लिए बेस्ट ये होगा कि हम इसे वापस पानी में फेंक दे और ये जहाँ मर्जी चला जाए। हैना कहती है हाँ हमें यही करना चाहिए, क्योंकि अगर हम इसे घर में लेके गए तो लोग हमारे को देशद्रोही ना समझे कि हम इसका इलाज कर रहे हैं एंड ऑल दैट। तो वो डिसाइड करते हैं कि इसे फेंक दे, ठीक है। तो फिर जो है डॉक्टर सदाओ हैना से पूछते क्या तुम मेरी हेल्प करोगी इसको वापस पानी में फेंकने के लिए? तो हैना कहते नहीं मैं ये काम नहीं कर पाऊंगी, आप अकेले करो। बट फिर डॉक्टर सदाओ दोबारा देखते हैं उसको, उसको मतलब वो बिल्कुल, अ, ऐसी हालत में होता है कि डॉक्टर सदाओ से रहा नहीं जाता। वो कहते हैं अगर ये बिल्कुल अच्छा खासा इंसान आता ना, ऐसे ही हो कि बिल्कुल इसको चोट नहीं लगी होती, गोली नहीं लगी होती, बिल्कुल फर्स्ट क्लास होता ये, तो, तो मैं इसे वापस पानी में फेंक देता या अभी पुलिस को बुला के पुलिस के हवाले कर देता। बट इसकी जो हालत है इस समय पे, that he is badly injured, मेरी, मेरी ह्यूमैनिटी मुझे अलाउ नहीं कर रही है कि मैं इसे ऐसे मरने के लिए छोड़ दूं, because he is a doctor. उनकी पहली ड्यूटी ये है कि अगर कोई जो है, अ, दर्द में हो तो वो उसका इलाज करे। तो डॉक्टर सदाओ अपने मन में डिसाइड करते हैं कि हम इसको अपने घर लेके जाते हैं और इसको ट्रीट करते हैं। एक बारी को वो ये भी सोचते हैं कि अगर वो घर में शेल्टर करेंगे वॉर के समय पे वाइट मैन को, तो शायद सर्वेंट इन्फॉर्म कर दे, उनको जेल हो जाए, वो सारे वर्स कॉन्सिक्वेंस भी सोचते हैं। एक एक बात उन्हें पता है कि भाई मुसीबत हो सकती है उनकी अगर वो लेके जाएं उसे घर के अंदर, बट वो इंसानियत से भरे थे। तो दोनों क्या करते हैं, दोनों हस्बैंड वाइफ उसको उठाते हैं, फाइनली डिसाइड करते हैं कि उसे घर लेके जाएंगे। उसे उठाते हैं, वो बिल्कुल हल्का था, he was like a feather. Feather मतलब समझो कि वो खाया हुआ नहीं था, पता नहीं कितने दिनों से वो भूखा होगा। हैना उसके गर्दन देखती है तो उस पर इतने बड़े बड़े स्कार्स थे, और हैना को याद आ जाता है कि उसने सुना है कि जो प्रिजनर ऑफ वॉर होते हैं उन्हें बहुत टॉर्चर किया जाता है, उन्हें मारा पीटा जाता है। तो हैना को डर लगता है कि ये छोटा सा बच्चा सा लग रहा है, इसको इतना टॉर्चर करा होगा। तो वो उसको उठाते हैं, ठीक है, बहुत पतला होता है वो और बाल वाल उसके कटे नहीं होते और कितने दिनों से हालत सोच लो, हमने काफ़ी मूवीज़ देखी हैं ऐसी जैसे। तो उसको उठा के जो है वो लेके जाते हैं अपने घर के अंदर। उसको वो ले जाके ना डॉक्टर सदाओ के जो फादर थे, अब वो मर चुके थे अंकल, उनके कमरे में ले जाते हैं। उनके डेथ के बाद से वो कमरा अभी तक यूज़ नहीं हुआ था, उनके कमरे में ले जाते हैं। वो कमरा कैसा था, बिल्कुल जापानीज स्टाइल कमरा था। अब हमारे लिए भाई शिनचैन डोरेमोन की फ़ैन हूँ मैं, मेरे को तो कोई डिफिकल्ट नहीं है भैया कि जापानीज़ कमरा कैसा होता है। वैसे ही वो जो स-, बिस्तर जो है आपको निकाल के वो क्विल्ट बिछानी पड़ती है, बेड नहीं लगा होता और बिल्कुल सुंदर सा एक ही अलमारी होती है, वैसा सा उनका कमरा था, बिल्कुल नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा। वो उसको वहाँ ले जाते हैं। तो इतने में हैना क्या करती है, उसको रजाई निकालनी होती है नीचे बिछाने के लिए, सो दैट बेड टाइप बन जाए और उसमें उसको लिटा दिया जाए। तो हैना यूँ कबर्ड खोलती है और उसको दिखाई देती है ये तो मेरी वाइट वाली सिल्क वाली क्विल्ट है। थोड़ी लेडीज़ को होती है ना अपनी चीज़ों की टेंशन, तो उसे लगता है यार ये तो पूरी गंदी हो जाएगी ब्लड से, बट वो जो भी करती है उस चीज़ को छोड़ देती है। वाइट कलर की क्विल्ट होती है सिल्क की बनी हुई, उसके ऊपर रख देती है और उसके ऊपर प्रिजनर ऑफ वॉर को लिटा दिया जाता है। और अब जो है डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि सबसे पहले तो हमें इसे नहलाना होगा क्योंकि इतना खून लगा हुआ है इस पे and he is so dirty right now, सबसे पहले इसे नहलाने की ज़रूरत है। तो हैना कहती है नहीं नहीं अब मैं, आप मत नहलाओ इसको, आपको कोई ज़रूरत नहीं है इसे टच करने की, मैं यूमी को बोल देती हूँ, यूमी इसको नहला देगी। यूमी कौन है, उनके बच्चों की नैनी है। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं जाओ जो मर्जी करो और गर्म पानी लेकर आओ और इसे नहलाना पड़ेगा हमारे को। तो अब जो है डॉक्टर सदाओ मीन वाइल ये भी सोचते हैं कि अब इसको क्या किया जाए, अब इसको घर तो हम ले आए हैं, अब इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा मेरे को, जो गोली इसके पेट में है या जहाँ भी है उसको बाहर निकालना पड़ेगा तभी ये ठीक होगा। तो हैना कहती है आप इसका ऑपरेशन करोगे? हैना को डर लगता है कि कल को लोगों को पता चलेगा इन्होंने ऑपरेशन कर दिया, बचा है इसको, तो हैना डरती भी है कि हमें इसको ऑपरेशन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बट डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि इसके ये तो काफ़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सा बच्चा है, बीस बाईस साल का ही है, बट इसकी इम्यूनिटी देखो कैसी है कि इतने दिनों से ये इसको गोली लगी अंदर है इसके शरीर में और ये इतनी जो है चोटें खाई हैं इसने, बट तब भी ये ज़िंदा है, ऑपरेशन तो चलो मुझे करना ही पड़ेगा। वो अभी ये कन्फ्यूजन में होते हैं, डॉक्टर सदाओ रूम से बाहर चले जाते हैं कि वो ऑपरेशन करेंगे नहीं करेंगे, और हैना चली जाती है भाग भाग के यूमी को बुलाने। अब वो यूमी के पास जाती है, यूमी उनकी नैनी है, नर्सरी में जाती है। नर्सरी कोई क्लास भी नहीं थे बच्चे, जैसे बच्चों को जहाँ पे बच्चों के रूम को ही नर्सरी लिख दिया गया है बुक में, तो वो यूमी को बुलाने जाती है। छोटा सा उनका तीन महीने का बच्चा होता है, तो वो अपनी मम्मी की आवाज़ सुन के बुलाने लगता है, तो हैना को अंदर जाना पड़ता है, वो अपने बेबी को गोद में ले लेती है और यूमी बच्चे को सुला देती है, ठीक है। तो बच्चा सो जाता है। वो यूमी को कहती है चलो मेरे साथ तुम्हारे से एक काम है, और यूमी को ले जाती है वो हॉट वाटर की बकेट लेके उस रूम में जहाँ पे वो प्रिजनर ऑफ वॉर था, ठीक है। यूमी देखती है उस आदमी को, उसे पता होता है कि उसको नहलाना है। जैसे यूमी उसकी शक्ल देखती है, उसकी वो वाइट मैन है, उसके लिप्स देखती है, उसकी आंखें देखती है, उसके बाल देखती है, तो यूमी बकेट रख दी। यूमी कहती है मैं नहीं नहलाऊंगी इसको, एक तो ये इतना गंदा, ऊपर से वाइट मैन है, मैं नहीं नहलाऊंगी इसे। तो फिर हैना को आता है गुस्सा, because she was the master. वो कहती है तुम वही करोगे जो मैं कह रही हूँ तुम्हारे को, मैं तुम्हारी मालकिन हूँ। और ये बोलते ही हैना डर जाती है कि भाई इस समय मैं मालकिन नहीं हूँ, इस समय मैं कुछ गलत कर रही हूँ, अगर यूमी को गुस्सा आ गया और जाके इसने पुलिस को बोल दिया तो मेरी ही प्रॉब्लम हो जाएगी। तो एकदम से तो यूमी को चिल्ला देती है हैना कि नहीं तुम इसको साफ़ करो, इसको नहलाओ, बट फिर डर जाती है। फिर उसे कहती है ठीक है तुम जाओ, और फिर खुद से ही वो उसको नहलाती है। वो उसके जो रैग्स होते हैं उसने बिल्कुल गीले फटे हुए कपड़े गल चुके थे ना, उसके कपड़े पानी में था वो, तो उसके कपड़े पीठ पे से सारे हटा के वो उसको नहला देती है। ऊपर बॉडी, अपर बॉडी जो होती है उसकी, वो उसको बिल्कुल साफ़ कर देती है हैना। उसे काफ़ी अजीब भी लग रहा होता है क्योंकि वो जब अमेरिका में रही थी ना, उसके बाद आज पहली बार वो किसी अमेरिकन को देख रही थी, इतने समय से उसका कोई वास्ता नहीं था किसी अमेरिकन से, अब जाके वो किसी अमेरिकन को वो भी देख भी रही थी तो भैया इस हालत में, तो वो उसको क्लीन कर देती है। इतने में ही डॉक्टर सदाओ आ जाते हैं अपना ऑपरेशन वाला बैग लेके। अब जब वो कहती है कि अच्छा आप इसको ऑपरेशन करोगे, वो कहते हैं हाँ मुझे ऑपरेशन करना पड़ेगा। और डॉक्टर सदाओ जब ऑपरेशन के मूड में होते हैं ना, वो बिल्कुल कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं, वो किसी बात पे ध्यान नहीं देते हैं। He is not, he doesn't care about anything else. वो हैना की बात आधी सुनते हैं, जवाब नहीं देते, वो काम के समय पे बिल्कुल फोकस्ड रहते हैं। तो वो एक टावल बिछाते हैं और उसके ऊपर सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो भी वो होते हैं वो सब वो रख देते हैं, और जो है हैना को बोलते हैं कि तुम्हें मुझे असिस्ट करना पड़ेगा इस ऑपरेशन में। तो चलो मैं आपको ऑपरेशन वाली स्लाइड निकाल देती हूँ कि अब यहाँ पे जो है ऑपरेशन होगा। वो कहते हैं तुम्हें मुझे असिस्ट करना पड़ेगा इस ऑपरेशन में। अब हैना देखती है कि वो जो उसको जो अब वो ऑपरेट करना स्टार्ट करने वाले होते हैं तो बहुत ज़्यादा खून बह रहा था उस इंसान में से, वो जो प्रिजनर ऑफ वॉर था, और उससे उसका जो फ्लोर था वो पूरा गंदा होने वाला था। उनका फ्लोर भी काफ़ी अलग सी मैट वैट बिछी होती है उस पर। तो हैना सोचती है मैं बाहर गार्डन से जाके ना कुछ जो कपड़े पड़े हुए फालतू के वो नीचे बिछा देती हूँ सो that वो गंदी ना हो। बट जितने में वो कपड़े लेकर आती है तो वो ऑलरेडी उनकी फ्लोरिंग गंदी हो चुकी है। तो, तो आप देखो हैना इस समय किस हालत में है।
उसे अपने रूम की भी टेंशन हो रही है, उसे अपनी ये भी टेंशन हो रही है हम देशद्रोही ना बन जाए, और उसे उसे इंसान की भी टेंशन हो रही है। तो किस स्टेट में होगी वो औरत, आप सोचो। तो और उसे अभी असिस्ट भी करना था ऑपरेशन में डॉक्टर सदाओ को। अब डॉक्टर सदाओ उसका ऑपरेशन करना स्टार्ट करते हैं और हैना को कहते हैं कि तुम्हें इसे एनेस्थीसिया देना होगा, नहीं वो बेहोश तुम्हें करना पड़ेगा। वो कहती है मैंने आज तक करा ही नहीं किसी को बेहोश, मैं कैसे करूँगी? तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं no you have to help me now. तो वो कहती है ठीक है चलो मैं आपकी हेल्प करूँगी। वो बैठ जाती है डॉक्टर सदाओ के साथ में। आपको ये फोटो दिखाती हूँ, ये देख लो, ये रही फोटो, ये देखो फर्स्ट पेज पे, चलो एक बार देख लेते हैं फिर अच्छे से समझ में आएगा। ये देखो ये, ये रहा प्रिजनर ऑफ वॉर, ये देखो डॉक्टर सदाओ ट्रीट कर रहे हैं और ये रही हैना। अब जब वो हैना उसको, वो जब उसको ट्रीट कर रहे होते हैं तो वो चेक करते हैं कि वो उसके जो है नीडल, वो जो कुछ भी उनके हाथ में होता है और टूल्स से जब वो उसको ऑपरेट कर रहे होते हैं तो उन्हें पता चल जाता है उसके शायद किडनी के पास गोली है। तो वो बुलेट को जो है जैसे ही वो अंदर करते हैं तो जैसे ही जब उसे ऑपरेट कर रहे होते हैं वो दर्द में चिल्लाता है बहुत ज़्यादा प्रिजनर ऑफ वॉर, क्योंकि गोली उसके अंदर अभी भी थी। और जैसे ही वो उसको जो है टच करते हैं तो बहुत सारा खून बहना शुरू हो जाता है उसके घाव में से, और ये खून देखकर जो है हैना को उल्टी आ जाती है। देखो इसके मुंह पे हाथ है ना, इसको एकदम से वॉमिट आती है, उल्टी आती है और ये बाहर जाके वॉमिटिंग करनी शुरू कर देती है। अब इस समय हमारे डॉक्टर सदाओ को बहुत गुस्सा आता है, वो कहते हैं मैं कर ही क्यों रहा हूँ ये काम, मैं क्यों इस इंसान को ऑपरेट कर रहा हूँ, मेरे को तो प्रॉब्लम ही होगी इसे ऑपरेट करके, ये मेरा एक दुश्मन है, he is white man, he is my enemy. Okay, तो हैना की ऐसी स्टेट देखकर ना तो डॉक्टर सदाओ खुद से परेशान होते हैं, मैं क्यों कर रहा हूँ इसको ऑपरेशन, मेरा दुश्मन है, ये क्या ज़रूरत है मुझे करने की। बट you know वो ह्यूमैनिटेरियन इंसान है, उनमें इंसानियत है, वो डॉक्टर है, उनकी पहली ड्यूटी जो है वो उसे परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो अब इतने में हैना आ जाती है, बिल्कुल ना बिल्कुल अब फ्रेश होकर हैना आती है, कहती है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे बताओ वो कहाँ है एनेस्थीसिया देने के लिए, वो वाइल कहाँ है और कॉटन बताओ मुझे कहाँ है। वो कॉटन और वाइल सब लेकर आ जाती है और हैन जो है डॉक्टर सदाओ के बराबर में बैठ जाती है। डॉक्टर सदाओ जो है अब उसको ऑपरेशन करते हुए जो है उससे बातें करते हैं। उनका एक स्टाइल है, देखो जब भी वो किसी को ऑपरेट करते हैं तो वो उसको माय फ्रेंड माय फ्रेंड बोलते हैं, वो बोलते हैं my friend it is here, ये तुम्हारी किडनी के पास में है गोली, ऐसे ऐसे करके बात करते हैं। इवन दो वो उसका फ्रेंड नहीं है, वो उनका एनिमी है, बट वो उनका एक तरीका है जब भी वो अपने पेशेंट को ट्रीट कर रहे होते हैं, वो एक सर्जन है तो वो ऐसे माय फ्रेंड माय फ्रेंड करके बोलते हैं, ठीक है।
तो डॉक्टर तो वो।
सदाओ का ये तरीका है, वो माय फ्रेंड माय फ्रेंड करके बोलते हैं। अब जब वो उसको ऑपरेट कर रहे होते हैं, हैना का थॉट प्रोसेस अलग चल रहा होता है। हैना देखती है उस लड़के के यहाँ पे ना डीप स्कार्स होते हैं रेड कलर के, तो हैना उसको देख के सोचती है कि इस बेचारे को कितना टॉर्चर किया गया होगा, उसे डर लगता है, वो सोचती है काश छोटा सा बच्चा है ये, इसको काश टॉर्चर ना किया गया हो। बस अंदर ने तो उसे पता था कि टॉर्चर ऑब्वियसली किया गया होगा, क्योंकि जो उनका जनरल है वो तो अपनी वाइफ को, वो सोचती है जो जनरल है ना हमारा, वो तो अपनी वाइफ को इतना ज़्यादा मारता है, मैंने बातें सुनी है कि वो अपनी वाइफ को भी मारता है, तो सोचो जब ये प्रिजनर ऑफ वॉर है तो इसकी क्या हालत करते होंगे वो लोग। तो वो मनी मन परेशान होती है कि इस बच्चे ने क्या कुछ नहीं झेला होगा। और वहाँ पे डॉक्टर सदा उसको ऑपरेशन करते हुए अपने मन में क्या बात सोचते हैं, उन्हें अपने अमेरिकन प्रोफेसर की बात याद आ जाती है कि उनके प्रोफेसर ने उन्हें सिखाया था कि एनाटमी में जब भी किसी का ऑपरेशन कर रहे हो तो बिल्कुल ना बॉडी की पूरी आपको नॉलेज होनी चाहिए, फुल नॉलेज के साथ एक सर्जन को जो है किसी बॉडी का ऑपरेशन करना चाहिए, क्योंकि अगर वो नहीं करेंगे कुछ गड़बड़ हो जाए तो वो एक कार्डिनल सिन होगा, यानी कि उससे बड़ा पाप एक डॉक्टर के लिए नहीं होगा कि वो बॉडी की फुल नॉलेज के बिना उसका जो है ऑपरेशन कराए। But doctor Sadao was a very expert doctor, वो जल्द ही चेक कर लेते हैं, उनको वो बुलेट मिल जाती है और वो बुलेट उसकी किडनी से बाहर निकाल देते हैं। वो बहुत ज़ोर के चिल्लाता है, गट्स गट्स करके वो अपनी इंग्लिश में कुछ बोलता है, बट अब जो है डॉक्टर सदाओ बुलेट निकाल चुके थे, वो बिल्कुल ही उसको टाके वाके लगा देते हैं और जो है बुलेट निकल चुकी थी। अब वो एक सिरिंज लेते हैं और उसमें एक वायल में से हाइपोडर्मिक जो भी कोई दवाई होती होगी उसके भर के उसको जो है इंजेक्ट कर देते हैं। ऑपरेशन सक्सेसफुल हो चुका था और फिर डॉक्टर सदाओ कहते हैं हैना को कि अब ये जिएगा, अब बच्चा ये ठीक हो चुका है। तो जो भी है आप देख सकते हो कि ऐसी हालत के इंसान को डॉक्टर सदाओ जो थे वो बचा चुके थे, उन्होंने उसको ऑपरेशन उनका सक्सेसफुल हो गया था, वो बिल्कुल ठीक हो गया था, ठीक क्या मतलब जिंदा हो चुका था। अब अगला दिन आता है तो अब हैना उसकी चिंता करती है, हैना उसकी देखभाल करती है क्योंकि उनके जो घर के नौकर थे उन्होंने तो वहाँ जाने से भी मना कर दिया था। हैना जाती है अगले दिन और जैसे ही वो हैना को देखता है ना प्रिजनर ऑफ वॉर, तो वो डर जाता है एकदम से। तो हैना कहती है प्लीज़ डोंट बी अफ्रेड, तो वो कंफ्यूज होते हैं भाई जापानी को इंग्लिश कैसे आती है, तो वो बताती है मैं कुछ समय जापान में रही थी तो मेरे को इंग्लिश आती है। उसमें बिल्कुल हिम्मत नहीं थी, वो जैसे तैसे करके जो है वो उसकी बात सुन रहा होता है और हैना उसको एक स्पून से सूप वूप खिला देती है, ठीक है। तो आप ये देखो कि हैना को अब ये सब भी करना पड़ रहा है कि उसे उसे खाना खिलाना पड़ रहा है और वो लड़के में भी बिल्कुल हिम्मत नहीं थी, वो जैसे भी करके वो खा लेता है। और जो है हैना को मतलब उसको सोचो हैना के साथ कैसा फील हो रहा होगा उसको, और हैना उसको थोड़ा सा कंसोल करती है, डोंट वरी अब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है एंड ऑल दैट। अब तीन दिन बाद, मतलब तीन दिन वो वहीं रहा उनके घर पे ही prisoner of war. Third day आते हैं सदाओ, डॉक्टर सदाओ उस कमरे में जहाँ पे वो था उनके फादर के कमरे में, और वो यंग मैन बैठा हुआ था। तो वो उसको देख के चिल्लाते, तुम पागल हो, तुम्हें मरना, तुम बैठे हुए क्यों, क्योंकि अभी उसकी बॉडी में इतना ब्लड नहीं था, अगर वो बैठा रहेगा तो उसकी डेथ हो सकती थी। तो वो उसे कहते हैं लाई डाउन, ठीक है। अब वो बच्चा सिर्फ सत्रह साल के करीब का था एंड वो डर जाता है और वो सोचता है कि अभी तो इन्होंने मुझे बचा लिया। तो वो डॉक्टर सदाओ पूछता है अब आप मेरा क्या करोगे, आप मेरे को पुलिस को दे दोगे क्या? तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं मुझे अभी खुद नहीं पता है मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूँ। और वो डॉक्टर सदाओ को ना बताने की कोशिश करता है मैं ये हूँ मैं ये हूँ। तो डॉक्टर सदाओ उसके मुँह पे हाथ रख दिए, कहते हैं मुझे कुछ मत बताना, ना मुझे अपना नाम बताना, मुझे अपने बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मत बताना जब तक मैं नहीं पूछता। और फिर वो बच्चा मुँह उधर करके चुपचाप सो जाता है। हैना बाहर खड़ी होती है उस समय पे और जैसे ही डॉक्टर सदाओ बाहर आते हैं तो हैना बताती है भाई गड़बड़ हो चुकी है, जो सर्वेंट्स है ना, सर्वेंट्स ने प्रोटेस्ट शुरू कर दिया। सर्वेंट्स कह रहे हैं कि अगर ये ज़्यादा दिन तक यहाँ रहेगा तो वो काम छोड़ देंगे। और सर्वेंट्स को ये चीज़ बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही है कि हम अमेरिकन को अपने घर में लग रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि हम अमेरिका इतने समय रह के आए थे तो हमारे मन में कुछ सॉफ्ट कॉर्नर है अमेरिकन के लिए, इसलिए हम इसे शेल्टर कर रहे हैं। डॉक्टर सदाओ कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है, मैं एक जपनीज़ हूँ और मैं सिर्फ अपनी कंट्री से प्यार करता हूँ, ये सिर्फ मेरा एक, हमारी ड्यूटी है कि हमें ऐसे किसी को मरता हुआ नहीं छोड़ना चाहिए, इसलिए मैं इसे बचा रहा हूँ। अब सर्वेंट अपनी सारी ड्यूटीज़ तो कर रहे थे, खाना भी बना रहे थे, गार्डन भी संभाल रहे थे, बट अब उनकी नज़रों में ना एक जैसे कुछ शक की निगाहों से वो अपने मास्टर्स को देखते थे।
और आपस में हर समय ना टॉन्ट मारते रहते थे, बातें करते थे। एक बार उनका जो ओल्ड गार्डन था, जिसकी गार्डनर जो था, उसकी बात मैंने आपको बताई है, वो गार्डनर उनके घर पे कब से है? जब से डॉक्टर सदाओ छोटे थे। वो उनके फादर का गार्डन भी संभालता था, बढ़िया मॉस का गार्डन उसने बना रखा था। वो खड़ा हुआ था और साथ में उनकी कुक थी। कुक पता है क्या कर रही थी? एक बर्ड होती है, उसको कट करा था उसने और वो जो बर्ड में से ब्लड निकल रहा था वो गार्डनर प्लांट्स में डलवा रहा था, वाइन प्लांट्स में। वो कह रहा था इससे जो है फर्टिलाइज़र की तरह काम करता है ये ब्लड। तो वो दोनों खड़े होकर बातें कर रहे होते हैं। वो गार्डनर कहता है कि ये जो हमारे बेटे हैं ना, ये मेरे मालिक के डॉक्टर सदाओ, ये अपने आप को कुछ ज़्यादा एक्सपर्ट समझते हैं कि मैं तो बड़ा अच्छा डॉक्टर हूँ, इसलिए इन्होंने इसको मर रहा था तो मरने देते ना, क्या ज़रूरत थी इसको बचाने की, बट ये अपने आप को कुछ ज़्यादा स्किल्ड समझते हैं, इसलिए उन्होंने इसको जो है बचाया है। और सामने वो कुक खड़े होकर उनके हाँ में हाँ मिला रही थी। वहीं पर जो यूमी है, यूमी बोलती है कि किचन में खड़ी होती है, जो हैना है वो ये सब सुन रही होती है बातें। यूमी कहती है ये जो भी कर रहे हैं एटलीस्ट इन्हें बच्चों का तो सोचना चाहिए ना, छोटे छोटे बच्चे। यूमी को बच्चों से बहुत लगाव है क्योंकि वो उनकी नैनी है ना, तो वो कहती है इन्हें बच्चों का तो सोचना चाहिए, कल को इन्हें जेल होगी तो बच्चों को कौन संभालेगा। और ये सब बातें वो इंटेंशनली कर रहे थे सो that उनके मास्टर जो है हैना जो है वो सुन ले और इन्हें घर से बाहर निकाल दे। यानी कि वो जो नौकर थे ना घर के, जो सर्वेंट्स थे, उन्हें काफ़ी अटैचमेंट था अपने मास्टर से। अब सीधा नहीं बोल सकते थे तो इधर उधर बातें करके चाह रहे थे कि उनके कान तक वो बात जो है वो पहुंच जाए, ठीक है। तो हैना ही सिर्फ और सिर्फ उसका ध्यान रखती थी। एक दिन वो हैना को अपना नाम भी बता देते, वो बताता है कि मेरा नाम क्या है, टॉम है। तो अब मैं उसे प्रिजनर ऑफ वॉर नहीं बोलूँगी गाइस, अब मैं उसे टॉम बोलूँगी, तो आप समझ जाना। अब सदाओ उसको रोज़ एग्जामिन करते थे, रोज़ जाके उसका चेकअप करते थे। और जब वो उसको चेक करने जाते तो वो देखते कि उसके टाँके खुल गए थे और उन्हें समझ में आ जाता कि पंद्रह दिन के अंदर, पंद्रह दिन बाद तक ये बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। कौन था वो? टॉम था वो, ठीक है। अब वो टॉम उनसे पूछता है डॉक्टर सदाओ से कि मैं, आप मेरे साथ क्या करोगे, क्या करोगे एंड ऑल दैट, और कहता है कि थैंक यू सो मच, आपने मेरी जान बचाई, आपने मुझे ज़िंदा कराया। तो डॉक्टर सदाओ से ये बोल के आ जाता है कि मुझे अभी थैंक यू मत करो, बाहर आ जाता है, क्योंकि अभी उन्हें खुद भी नहीं पता था ना कि वो उसको आगे बचाएंगे या नहीं, पुलिस को देंगे या नहीं देंगे। ही वॉज वेरी कंफ्यूज। अब वो रात हो जाती है, वो अपने रूम में आते हैं और वो एक स्टडी टेबल पे बैठ के एक लेटर लिखते हैं। लेटर किसको लिखते हैं? पुलिस सुपरिटेंडेंट के लिए एक प्रॉपर लेटर फॉर्म करते हैं। वो उस लेटर में लिखते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को, तो आप याद रखना किस दिन बह के आया था वो प्रिजनर ऑफ वॉर टॉम हमारा, वो आया था इक्कीस फरवरी को। वो लिख देते कि इक्कीस फरवरी को ऐसे वो कोई मेरे घर के बाहर बह के आया है और मैंने उसका इलाज विलाज करा, सारी बात वो एक रिपोर्ट बना के लिखते हैं, बट उसको पोस्ट नहीं करते हैं, सिर्फ उसको अपने सीक्रेट ड्रॉर में रख देते हैं क्योंकि वो अभी भी तैयार नहीं थे उसे जेल भेजवाने के लिए, ठीक है। तो वो उसको ड्रॉर में रख देते हैं। अब गाइस सातवां दिन लगता है, सातवां दिन शुरू हो जाता है। सात दिन हो गए थे, टॉम उनके घर पे ही था और सातवां दिन उनकी लाइफ का काफ़ी डेंजरस डे होने वाला था। सुबह सुबह जैसे ही वो उठते हैं तो घर का कोई काम काज नहीं हो रखा होता है, कोई सफाई नहीं, कोई खाना नहीं बना होता, बच्चे रो रहे होते हैं और उनके सारे जो सर्वेंट्स हैं उन्होंने प्रोटेस्ट लॉन्च कर दिया था। वो कह रहे थे हम जा रहे हैं, हम यहाँ काम नहीं करेंगे। हैना को बुरा भी लग रहा होता है बट उसमें वो प्राइड थी अपनी मास्टर, मास्टर वाली, वो सबको पैसे दे देती है और सब जा रहे होते हैं घर से, ठीक है।
अब जो वो यूमी है वो बहुत अटैच्ड है बच्चों से। यूमी हैना को आके बोलती है कि अगर बच्चे रात को बहुत रोएंगे मेरे बिना तो आप मुझे बुलाने आ जाना, आपको पता है मेरा घर कहाँ पे है। और बहुत तेज़ तेज़ यूमी रो रही होती है क्योंकि उसे जाना भी नहीं था और वो मजबूरी में जाती थी, बट हैना उसे नहीं बुलाती है। हैना ने सोच लिया था कितना भी मेरे बच्चे रोएं मैं नहीं बुलाऊंगी यूमी को, क्योंकि उसमें थोड़ा अपनी प्राइड थी, ठीक है। तो वो सबको पैसे पे कर देती है। अब सर्वेंट सारे चले जाते हैं। अब सारी ड्यूटी हैना पे, तीन महीने के बच्चे को संभालना, दूसरे बच्चे को संभालना, घर का खाना बनाना एंड ऑल दैट। एक टॉम को संभालने के चक्कर में उन्हें इतना कुछ झेलना पड़ रहा था, इतनी टेंशन, और उन्हें ये भी डर था कि कल को किसी नौकर ने जाके पुलिस को बता दिया तो वो तो गए, ठीक है। अब वो जो है खाना वाना बनाती है, डॉक्टर्स दो बच्चों को संभालते हैं घर पे, और वो पूरा घर का काम वाम कर रहे होते हैं। अब इतने में ही उनके इस सातवें दिन की दूसरी बड़ी प्रॉब्लम होने वाली थी। हैना बैठ के कुछ काम कर रही होती है घर पे ही, और डॉक्टर सदाओ बाहर गार्डन में बैठ के बुक पढ़ रहे होते हैं। इतने में ही वो देखती है कि एक पुलिस वाला आ रहा होता है गाइस उनके घर पे। हैना डर जाती है बहुत ज़्यादा कि पुलिस वाला कहाँ से आ गया। एक मैसेंजर था, किसका, जनरल का मैसेंजर आया हुआ था। हैना बहुत ज़्यादा डर जाती है देख के, पैनिक में खड़ी हो जाती है और सदाओ के पास जाती है। वो पीछे पीछे आ जाते हैं मैसेंजर उस हैना के, और सदाओ बैठ के बुक पढ़ रहे होते हैं। तो वो बोलती है देखो कोई आया है, और सदाओ देखता है कि एक मैसेंजर है, बट सदाओ बिल्कुल कूल रहता है, वो ऐसा रिएक्ट नहीं करता जैसे हैना ने डर के रिएक्ट करा। और वो जो है पूछता है क्या हुआ, तो वो बताता है मैसेंजर की जो जनरल है उनकी तबीयत बिगड़ गई है और सदाओ को वहाँ जाना पड़ेगा। तो हैना जब सुनती है तो उसे ना काफ़ी रिलैक्स हो जाती है सुन के। तो हैना पूछती है मैसेंजर से बस यही बात है, तो वो मैसेंजर बोलता है क्या इससे भी बड़ी कोई बात हो सकती है। तो वो डांट सा देता है उसको कि तुम मतलब क्या सुनना चाहती हो। तो हैना तो इसलिए पूछ रही थी क्योंकि उसके मन में चोर था कि उन्होंने प्रिजनर ऑफ वॉर को संभाल रखा है। और वो जो है जनरल का वो जो मैसेंजर है वो चिढ़ जाता है इस बात पे कि तुम, मैंने कहा कि जनरल की तबीयत खराब है और तुम कह रही हो बस यही बात है। तो सदाओ कहता है मैं बस आ रहा हूँ, फाइव मिनट्स में मैं आ रहा हूँ अभी। और इतने में ही सदाओ आता है हैना के पास। हैना कहती है मुझे तो बहुत डर लग गया था, मुझे तो लगा ये सब एंड हो चुका है, अब हमें जेल वेल हो जाएगी। तो सदाओ कहता है भाई मुझे कुछ तो करना पड़ेगा अब इस लड़के के साथ, मुझे इसे घर से अपने बाहर निकालना ही पड़ेगा। वो बहुत ज़्यादा डर चुके होते हैं। अब सदाओ पहुंच जाता है जनरल के यहाँ पे, ठीक है। अब जनरल को सदाओ का सारी बात बता देता है कि कैसे मेरे पास आया वो और मैंने उसको ट्रीट करा है। जनरल उसकी ये बात सुन के इनफैक्ट थोड़ा सा खुश हो जाता है। वो कहता है अच्छा तुम तो इतनी बढ़िया डॉक्टर हो, मतलब मेरी जान एक सही आदमी के हाथों में है कि कल को अगर मैं भी मर रहा हूँ तो तुम मुझे बचा लोगे, मेरे को तुम्हारे पे ज़्यादा भरोसा हो चुका है। तो आप देख सकते हो कि ये जनरल कितना ज़्यादा सेल्फिश है। इन्हें सिर्फ ये है कि हाँ इनसे ये नहीं लग रहा है इन्हें कि उसने एक अमेरिकन को अपने घर में लग रही है, कहते ठीक है भाई ये तो इतना अच्छा डॉक्टर है, कल को ये मेरी भी जान बचा लेगा। फिर वो सदाओ से पूछते हैं मैं और कितने अटैक्स झेल सकता हूँ, दो तीन झेल लूँगा क्या, उन्हें हार्ट अटैक वगैरह आ जाता है। तो वो कहते हैं सदाओ कि सिर्फ आप एक ही अटैक और झेल सकते हो। तो वो अब जनरल बोलता है कि अगर मैंने ये बात अगर खुल गई और तुम्हें अगर जेल वेल हो गई या तुम्हें अगर एग्जीक्यूशन कराया होगा और अगर उसी दिन मेरे को अटैक आ जाए तो मेरी सर्जरी करने कौन आएगा, तो इसलिए मुझे तो तुम्हें बचाना ही पड़ेगा। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं there are other surgeons also, आप उनसे भी अपना इलाज करा सकते हो। तो जो है जनरल बताता है कि नहीं मैं किसी और से अपना इलाज नहीं कराऊंगा, ज़्यादातर जितने भी डॉक्टर्स उन सर्जन उनके यहाँ पे थे वो जर्मन से पढ़े हुए थे, ठीक है, जर्मनी से पढ़े हुए थे। और वो कहते हैं वो ऐसे हैं कि अगर मैं मर भी गया तो वो ऑपरेशन को सक्सेसफुल बता देंगे, वो मुझे बचाने के लिए कुछ नहीं करेंगे, मेरा भरोसा तो सिर्फ तुम पे ही है, मैं तो तुमसे ही अपना ऑपरेशन करवाऊंगा। तो यहाँ सदाओ को समझ में आ जाता है कि वो जनरल उसके जो है कोई भी बात उसकी मान जाएगा जनरल, क्योंकि जो है उसे सिर्फ और सिर्फ सदाओ पे भरोसा था। अब जनरल कहता है कि ठीक है, ये तो बड़ा गलत हुआ तुम्हारे साथ कि तुम्हारे घर के बाहर एक अमेरिकन आ चुका है, बट चलो मैं कुछ करता हूँ। तो वो दोनों आपस में डिसाइड करते हैं। जनरल कहता है कि मैं एक काम कर सकता हूँ कि ये सब मैटर को मैं सुलटा दूँ, मैं प्राइवेट असैसिन्स कातिल भेज दूंगा तुम्हारे यहाँ पे, वो उसको मार देंगे। उन्हें बड़ा ट्रिक आती है कि वो एक कोई नर्व काट देते हैं, उससे बंदा मर जाता है बिना कोई आवाज़ हुए, तो मैं उसको मरवा दूंगा और तुम कहोगे तो बॉडी वॉडी भी मैं सारे डिस्पोज करवा दूंगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा कुछ हुआ है। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं हाँ आप ऐसा कर दो, देखो जिस इंसान की उन्होंने जान बचाई है उसी का मर्डर प्लान करके आए थे वो, बट उन्हें क्या करते वो, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था। तो वो जनरल को कहते हैं ठीक है आप भेज देना रात को हमारे असैसिन्स, मैं उसके रूम का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला रखूँगा, वो गार्डन की तरफ से आ जाएंगे। रात हो जाती है, डॉक्टर सदाओ जब घर जाते हैं, फिर गाइस वो जाके एक बार ना उससे मिलते भी हैं टॉम से, ठीक है, टॉम से मिलते हैं। और टॉम क्या कर रहा था भाई साहब, भैया गार्डन की तरफ जा रहा था उठ के, तो वो उसको डांटते तुम कहाँ जा रहे हो गार्डन की तरफ, तुमने परमिशन ली किसी से? तो टॉम कहते हैं मैं तो किसी से परमिशन लेता ही नहीं हूँ। तो वो उसे काफ़ी होम लाइक फील होने लग गया है और इतने में उसके हाथ में दर्द होने लगता है। पहले तो गुस्सा कर रहे थे, डॉक्टर सदाओ कहते हैं मेरे यहाँ हाथ में कुछ प्रॉब्लम लग रही है मुझे, तो डॉक्टर सदाओ एकदम से उसको चेक करने लगते हैं, कहते हैं बैठ जाओ मसाज करेंगे ना तुम्हारे को, तुम्हारी ये जो दर्द है ये ठीक हो जाएगा यहाँ से भी। तो उसे इतनी चिंता भी है उस बच्चे की कि हल्के से उसके हाथ में दर्द है तो वो उन्हें लग रहा है कि वो ठीक हो जाए और अभी उसका मर्डर प्लान करके आए हैं वो बिंदा मजबूरी, ठीक है। अब इतने में ही क्या होता है, रात हो जाती है, वो टॉम को जो है बेड पे लिटा देते हैं कि भाई तू सो जा आराम से, और वो अपने रूम में चले जाते हैं। उनको काफ़ी डर लग रहा था कि आज उनके घर पे क्या होने वाला है। वो हैना को कुछ नहीं बताते क्योंकि उन्हें पता था हैना डर जाएगी क्योंकि घर में कातिल आएंगे ये सब सुन के। वो हैना को कुछ नहीं बताते, चुपचाप सो जाते हैं। पूरी रात उन्हें कोई पत्ता हिलने की आवाज़ आ रही है, पेड़ के आवाज़ आ रही है, कुछ अगर पत्थर गिरने की भी आवाज़ आ रही है, पानी वाली जगह के पास उनका घर था, कोई भी आवाज़ आती तो वो डर जाते थे। उन्हें बार बार ऐसा लग रहा था कि फुटस्टेप्स आ रहे हैं, कोई चल के आ रहा है, ऐसा महसूस होता है, नहीं कोई नहीं रहा था, उन्हें बार बार महसूस हो रहा था कोई आ रहा है, कुछ मारा किसी ने, ऐसा कुछ वो सोच रहे होते हैं। सुबह वो उठते हैं, दरवाज़ा खोलते हैं, वो टॉम वहाँ बैठा था, कहते हैं हेलो, वो नहीं मरा था। अगले दिन वो फिर उन्हें लगता है कि भैया आज कुछ होगा। अगले दिन रात को ना बहुत ज़ोर की आवाज़ आती है, तो हैना कहती है मैं बच्चों को जाके देख कर आती हूँ। वो कहते हैं नहीं तुम यहीं बैठे रहो, यहीं बैठे रहो। हैना कहती है क्या हो गया, शायद वो उसका रूम का भी दरवाज़ा खुला रह गया, मैं उसको भी दिखाती हूँ। डॉक्टर सदाओ उसे नहीं जाने देते क्योंकि उन्हें लगता है असैसिन्स आ चुके होंगे। दूसरे दिन बट जब वो सुबह उठ के देखते हैं, उस दिन भी टॉम अपनी जगह पे वहीं पे था, अभी भी असैसिन्स नहीं आए थे और जो है जो है टॉम बिल्कुल सही सलामत उनके घर पे था। अब इस दिन डॉक्टर सदाओ को आ जाता है गुस्सा, वो कहते हैं भाई अब मुझे इससे तो पीछे छुड़वाना पड़ेगा। तो वो डिसाइड करते हैं कि वो खुद एस्केप करवाएंगे इस टॉम को, प्रिजनर ऑफ वॉर को। ओके गाइस, तो अब डॉक्टर सदाओ को बिल्कुल वेट नहीं हो रहा था कि वो क्या करे, इसको अब अपने घर में वो नहीं रखना चाहते थे। तो वो टॉम के पास जाते हैं और उसको चेक करते हैं और फिर उसको कहते हैं कि भाई अब तुम बिल्कुल ठीक लग रहे हो मेरे को, अगर मैं रात को एक बोट जो है तुम्हें दे दूं और कुछ पानी और कुछ खाना दे दूं तो तुम जो है रो करके बोट को सामने वाले आइलैंड्स पे जा सकते हो और तुम यहाँ से भाग सकते हो। टॉम बड़ा हैरान हो जाता है कि मुझे जाना होगा। वो कहते हैं हाँ अब तो तुम्हें यहाँ से जाना ही होगा क्योंकि ये बात छुपी नहीं रही है कि तुम यहाँ पर हो।
तो वो पूरा प्लान बता देते हैं उसको, कौन हमारा जो टॉम है उसको बताते हैं कि मैं रात को बोट निकाल दूंगा, तुम उस बोट में बैठ जाना, वहाँ से सामने दूर आइलैंड्स है, मेरे घर से जो आके वहाँ पे बीच है वहाँ से वो दो आइलैंड्स है, वो जापान के ही आइलैंड्स है, बट उन पर फोर्टिफिकेशन यानी कि वहाँ पे कोई फोर्स वगैरह नहीं है, कोई ध्यान नहीं रखता उनका। क्यों? क्योंकि वो आइलैंड ज़्यादातर ना डूबे रहते हैं पानी के अंदर। अब स्टॉर्म सीजन नहीं है तो इस समय वो आइलैंड डूबे हुए नहीं है, तुम जाके वहाँ से बोट से, इतनी हालत है तुम्हारी कि तुम अपने आप जो है बोट चला के वहाँ तक पहुँच सकते हो, तुम वहाँ पे रहना। और जो है वहाँ पे कोरियन फिशिंग बोट्स आती है, क्योंकि वहाँ पानी बहुत गहरा है तो बहुत मछली होती है, तो तुम उन कोरियन फिशिंग बोट्स में बैठकर यहाँ से भाग सकते हो। तो टॉम बहुत हैरान हो जाता है कि भाई ये मेरी जान बचा रहा है ये आदमी, फिर से मनी मन वो बहुत खुश होता है। डॉक्टर सदाओ उसको पूरा प्लान ये वाला बता के जो है बाहर चले जाते हैं, ठीक है। अब वो स-, जो है हैना को कुछ नहीं बताते हैं सब के बारे में। वो रात को आने जो है फिर जो है एक बार फिर से आके उसको चेक करते हैं, उसकी पल्स वल्स चेक करते हैं कि ठीक तो है ना, चला लेगा ना बोट, बिल्कुल ठीक था वो, बस उसकी थोड़ी पल्स थोड़ी हाई थी बिकॉज ऑफ द एक्साइटमेंट कि वो बचने वाला है। अब जब बिल्कुल रात हो जाती है, अंधेरा हो जाती है, हैना को वो कुछ नहीं बताते, वो दोबारा उसके रूम में जाते हैं और वो स्टाउट बोट जो होती है, जो बोट होती है ना, वो निकाल देते हैं। वो उसके एक किमोनो पहना देते हैं, किमोनो जो होता है, और उसके सर पे काले रंग का कपड़ा भी बांध देते हैं सो दैट वो दिखाई ना दे कि वो अमेरिकन है उसके बालों की वजह से, ठीक है। अब वो उसको फ्लैश लाइट देने से पहले सोचते हैं क्योंकि अंधेरे में अगर वो फ्लैश लाइट जलाएगा तो पकड़ा जा सकता है, बट एक छोटी सी फ्लैश लाइट जो डॉक्टर सदाओ खुद यूज़ कर देते हैं उसे दे देते हैं और फिर उसे प्रॉपर इंस्ट्रक्शन बताते हैं, कहते हैं वो सामने आइलैंड है, तुम वहाँ तक जाना, तुम वहाँ जाओगे तो जो है, अ, तुम्हें वहाँ पे बोट वोट मिल जाएगी, और अगर बाई चांस ऐसा हुआ कि वहाँ पे तुम्हें कोई नहीं बोट वोट नहीं मिल रही और तुम्हें बहुत दिन वहाँ रहना पड़े और तुम्हारा खाना अगर ख़त्म हो जाए तो मुझे दो बार ऐसे फ्लैश लाइट से सिग्नल कर देना, जैसे ही सूरज डूब रहा हो तब, रात में मत करना, पकड़े जाओगे, जैसे सूरज डूब रहा हो ना तो तब मुझे सिग्नल कर देना, मैं समझ जाऊँगा तुम्हारा खाना ख़त्म है, मैं तुम्हें खाना दे जाऊँगा। और अगर तुम बिल्कुल ठीक हो वहाँ पे सही सलामत तो एक बार सिग्नल कर सकते हो और तुम जो है पानी में से पकड़ के फ़िश भी खा सकते हो, बट अगर फ़िश खाओगे तो रॉ खाना, जला के मत खाना आग, क्योंकि तब भी पकड़े जाओगे। पूरी उसकी इन्फॉर्मेशन बता देते हैं कि खाना बिल्कुल ख़त्म हो जाए तो मुझसे मांग लेना, ऐसे तुम वहाँ पे रहते रहना। जाने से पहले वो उसकी बोट में बॉटल्ड वाटर भी रख देते हैं, रजाइयाँ भी रख देते हैं दो, जो वो एक शॉप से लेकर आए थे। दोपहर में वो सब कुछ लेकर आ गए थे सीक्रेटली, बिना हैना को बताए भी, और खाना भी। और जो है उसको फ्लैश लाइट दे के बिठा देते हैं। वो चला जाता है रो करता हुआ, एक आध बार वो रास्ते में फ्लैश लाइट जलाता है रास्ता ढूंढने के लिए, बिल्कुल अंधेरे में उसे भेजते हैं वो। और फिर जो है हाँ, यहाँ पे आप समझो कि वो भाग गया प्रिजनर ऑफ वॉर, और जो है डॉक्टर सदाओ उससे छुट जाते हैं। अब क्या होता है भैया, वापस उनका घर बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। तो अब जो प्रिजनर ऑफ वॉर चला गया और उनके जितने गार्डनर वगैरह जितने भी नौकर थे वो सब घर पे वापस आ जाते हैं, खुश खुशहाल होकर वो सब काम करना शुरू कर देते हैं। बट जो गार्डनर होता है ना वो थोड़ा सा गुस्सा होता है क्योंकि इस बीच में उसका गार्डन थोड़ा ख़राब हो गया था। नाउ, अ, उनकी लाइफ फिर से वापस उसी ढर्रे पे आ जाती है अच्छा खासा। अब क्या होता है, अब हमें ये बात बताई गई है कि बीच में एक दिन जब उन्होंने भगा दिया था उसको जो है प्रिजनर ऑफ वॉर को, उस बीच में उसके बाद एक दिन रात को डॉक्टर सदाओ गए थे उस जनरल को ऑपरेशन करने के लिए। काफ़ी घंटों तक वो ऑपरेशन चला, उसके गॉल ब्लैडर के पास कुछ प्रॉब्लम थी।
और डॉक्टर सदाओ को लग रहा था पता नहीं ये बचेगा या नहीं बचेगा, उनके मन में डर था क्योंकि वो जनरल ही था जो उसे बचा सकता था डॉक्टर सदाओ को अगर ये बात अगर बाहर आए। बट एक हफ्ते बाद वो जनरल को होश आ जाता है और डॉक्टर सदाओ उनको फिर चेक करने जाते हैं और अब डॉक्टर सदाओ उन जनरल को बता देते हैं कि मैंने उसको टॉम को भगा दिया है, प्रिजनर ऑफ वॉर को भगा दिया है। तो जनरल ये बात सुनता है तो जनरल कहते हैं अच्छा मैंने तो तुम्हें प्रॉमिस करा था ना कि मैं कातिल भिजवा के उसे मरवा दूंगा। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं हाँ। तो जनरल थोड़ा सा सॉरी बोलते हैं, कहते हैं सॉरी तुम देख रहे हो मेरी हालत कैसी है, मैं अपनी ही लाइफ में इतना बिजी था कि मेरे को याद नहीं रहा। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि योर एक्सेलेंसी, मैं अपनी कंट्री के लिए प्रॉप-, पूरा पेट्रियाटिक हूँ, मैं देशद्रोही नहीं हूँ। ऐसे कुछ उसे समझाने की कोशिश करते हैं जनरल को कि ये काम मैंने मजबूरी में करा है, ऐसा नहीं है कि मैं अपनी कंट्री का दुश्मन हूँ। तो वो जनरल कहते हैं अरे कोई बात नहीं, मुझे पता है अगर ये बात अगर मैटर अगर कभी खुलता है तो तुम्हें पनिशमेंट नहीं मिलेगी, तुम सामने नहीं आओगे। तो डॉक्टर सदाओ को समझ में आ जाता है दैट ये जनरल तो बिल्कुल उनके हाथ में है, मतलब कि वो उनके इशारों पे चलने वाला है, वो समझ जाते हैं प्रॉपर, क्योंकि अभी भी उन्होंने जान बचाई है वो जनरल की, वो एक इतना लंबा ऑपरेशन करके, तो उनको सेटिस्फैक्शन अब मिल जाता है कि भाई ठीक है। और वो उसको बोलते हैं जनरल को कि मैं, अ, अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ। जनरल कहता है हाँ मुझे पता है, तुम्हें मैं रिवॉर्ड दूंगा, तुम चिंता मत करो। तो यहाँ पे उनको क्लीन चिट मिल जाती है कि उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। अब वो जब वो घर आ जाते हैं तो उन्हें अपना असली रिवॉर्ड मिलता है। वो बाहर आके देखते हैं तो उन्हें कोई सिग्नल विग्नल नहीं दिखता, तो दैट मीन्स वो जो टॉम है वो भाग गया है, कोई कोरियन फिशिंग बोट आ गई होगी। उनको ऐसा लगता है कि हाँ चलो वो तो बच गया है, ठीक है। अब उनकी लाइफ बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है, सर्वेंट वुमेन सब घर में, now they were living happily. एक दिन डॉक्टर सदाओ अपने घर के वरांडे में फिर से बाहर खड़े होते हैं और अपने मन में सोचते हैं कि आज तक वो ना बहुत सारे अमेरिकन लोगों से मिले थे। सबसे पहले वो सोचते हैं अपने प्रोफेसर के और उनकी वाइफ के बारे में जिनके घर पे वो रहते थे और उन्हें अच्छा नहीं लगता था। फिर वो सोचते हैं अपने उन प्रोफेसर के बारे में जिन्होंने उन्हें एनाटमी सिखाई, ऑपरेशन करना सिखाया। फिर वो अपनी एक लैंडलेडी के बारे में भी सोचते हैं, किसी के फ्लैट पे वो रहते होंगे, उन लैंडलेडी के यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा ना तंग करती थी उनको, बहुत ज़्यादा जो है अच्छे से नहीं पेश आती थी। और वहाँ पे वो सोचते हैं कि बहुत सारे अमेरिकन लोग हम जापानीज़ के साथ अच्छे से नहीं पेश आते थे क्योंकि वो प्रेजुडिस था उनमें, हमारे को रूम भी रेंट पे नहीं मिलता था, कोई हमसे अच्छे से बात नहीं करता था। सोच रहे थे वो अमेरिकन्स के बारे में कि कैसा उनके साथ ट्रीट किया जाता था जब वो जापान में थे। हर एक की शक्लें वो याद करते हैं। हैना के बारे में सोचते कैसे वो वहाँ पे मिली थी। सारे अमेरिकन लोगों से आज तक जिससे मिले हैं ना डॉक्टर सदाओ, उनका दिमाग में अपना चेहरा लाते हैं और एंड में लाते हैं इसका टॉम का कि वो कैसे टॉम आया और मैंने उसे बचाया और उसे भेजा। और लास्ट में ये सोचते हैं कि ऐसा क्या था जो मैं उसे मार नहीं पाया, मेरे में ऐसी क्या अलग बात थी कि मैंने उसको नहीं मारा और मैंने उसे भगा दिया। इवन तो उनके नौकर कह रहे थे मार दो, हर कोई कह रहा था मार दो, जनरल भी मारने को तैयार था प्राइवेट कातिल भेज के। वो अपने मन में सोचते हैं कि ऐसा मेरे में क्या डिफरेंट है जो मैं उसको नहीं मार पाया। क्या अब शायद वो अपने मन में सोचे हो कि वो देशद्रोही है इस वजह से नहीं मार पाया, अमेरिकन से प्यार है, बट नहीं गाइस, ऐसा कुछ नहीं था। He was a true doctor और वो एक इंसानियत में भरोसा करने वाले इंसान थे। उन्हें उस बच्चे पे तरस आ रहा था, उसके स्कार देख के तरस आ रहा था, तो इसलिए उन्होंने उसकी जान बचाई। और यहाँ पे आपका ये चैप्टर हो जाता है एंड। तो विद दिस आई होप समझ में आ गया आपका चैप्टर। आई नो थोड़ी लैंग्वेज डिफिकल्ट यूज़ करी गई थी, बट अब तो बिल्कुल समझ में आ गया ना। इससे interesting chapter I don't think so आपकी विस्तास बुक में। हाँ थर्ड लेवल है बट उसमें टाइम ट्रेवल है, इसमें तो पूरी एक स्टोरी पता नहीं एक अच्छी खासी पिक्चर बन सकती है इस चैप्टर के ऊपर।
तो परफेक्ट चैप्टर है ये हमारा, बढ़िया कंप्लीट हो चुका है। अब इससे एग्जाम में बहुत ढेरों क्वेश्चन आ सकते हैं, वैल्यू बेस्ड भी बहुत आ सकते हैं, तो वो सब क्वेश्चंस के लिए आप Class 12 English का रिवीजन बैच देख सकते हो, जिसका वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और अगर नोट्स चाहिए तो इंस्टाग्राम आईडी का लिंक गिवन है, वहाँ पर मैं सारे नोट्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर चुकी हूँ। इंस्टा नहीं चलाते तो कम्युनिटी से भी देख सकते हो। Bye bye, take care, best of luck. मैं मिलती हूँ नेक्स्ट video में।